नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Samsung Galaxy M34 5G के कैमरे के फीचर्स और कुछ tips and tricks. तो चलिए ज़्यादा देरी ना करके शुरू करते हैं आज का video. Samsung Galaxy M34 5G का नॉर्मल tips and tricks वाला वीडियो ऑलरेडी चैनल पे लाइव है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। उसमें जनरल फीचर्स और tips and tricks के बारे में बहुत कुछ बताया है। अब चलिए बात करते हैं camera UI और इसके कुछ फीचर्स के बारे में। सबसे पहले अगर आप लोग क्विकली कैमरा ऑन करना चाहते हैं तो उसके लिए एक सेटिंग्स है। उसके लिए आप लोग यहाँ पे पावर बटन को दो बार प्रेस करेंगे तो आपका कैमरा क्विकली ऑन हो जाएगा। तो इस सेटिंग को ऑन करने के लिए आप लोगों को सेटिंग्स के अंदर जाना पड़ेगा। सेटिंग्स के अंदर आप लोगों को मिलेगा एडवांस फीचर और उसके अंदर में साइड की। साइड की के अंदर जाके आप लोगों को यहाँ पे यहाँ पे जो क्विक लॉन्च कैमरा है इसको एनेबल रखना है। तब जाके आप लोग जब भी डबल प्रेस करेंगे तो क्विकली कैमरा ओपन आपका हो जाएगा। camera UI कुछ इस तरह का है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। टिपिकल सैमसंग का camera UI है। UI के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे नॉर्मल शटर बटन है। नॉर्मल टैप करेंगे तो फोटो कैप्चर होगा। अगर आप लोग लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे कुछ सेकंड का वीडियो क्लिप स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग चालू हो गया है और अगर आप लोग छोड़ देंगे तो यहाँ पे वीडियो स्टॉप हो जाएगा। तो अगर आप लोग क्विकली शॉर्ट वीडियो कैप्चर करना है और यहाँ पे शॉर्ट वीडियो क्लिप कैप्चर करते करते अगर आप लोग लॉन्ग वीडियो क्लिप कैप्चर करना चाहते हो तो देख सकते हैं शटर बटन के ऊपर ही एक लॉक आइकन है, इसको आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक कर देंगे, देख सकते हैं पूरा एकदम लॉन्ग फॉर्मेट वीडियो चालू हो गया है। यानी कि यहाँ से ही आप लोग लॉन्ग वीडियो कैप्चर कर पाएंगे अगर आप लोग चाहते हैं तो। वीडियो के अंदर आप लोगों को फोटो का ऑप्शन मिल जाएगा। वीडियो करते करते अगर आपको फोटो कैप्चर करना है तो यहाँ पे इसको टैप करने से फोटो भी आप लोग कैप्चर कर पाएंगे। तो इस तरह से आप लोग क्विकली शॉर्ट वीडियो कैप्चर कर सकते हैं। अगर आप लोग को वर्स्ट फोटो कैप्चर करना है, मोस्ट फोटो में यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करने पे वर्स्ट फोटो हो जाता है, लेकिन यहाँ पे वर्स्ट फोटो यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करने पे आपका वीडियो आ जाता है। तो वर्स्ट फोटो आप लोग कैसे कैप्चर करें, तो उसको कैप्चर करने के लिए आप लोगों को जो शटर बटन है उसको स्लाइड करना है नीचे की तरफ। इस तरह स्लाइड करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे नंबर्स लिखा हुआ आ रहा है और उसके साथ में जो वर्स्ट मोड में फोटो है वो कैप्चर हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे इस फोटो के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे नंबर थर्टी लिखा गया है। इसका मतलब यहाँ पे total thirty photo, thirty worst mode में फोटो कैप्चर हुआ है। और यहाँ पे जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं वर्स्ट फोटोज़ को। अगर आप चाहे इसमें से कोई किसी को अलग से यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड या शेयर करने का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। कैमरे के फीचर बताते बताते यहाँ पे गैलरी के कुछ फीचर भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे गैलरी के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे किसी भी फोटो को आप लोग पोर्ट्रेट फोटो के पोर्ट्रेट फोटो में कन्वर्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं ये वाला फोटो जो है नॉर्मल फोटो है, लेकिन अगर आप चाहे तो यहाँ पे थ्री डॉट पे सिलेक्ट करके यहाँ पे ऐड पोर्ट्रेट इफेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड में फोटो जो है बन के आ जाएगा। देख सकते हैं बैकग्राउंड ब्लर ऑटोमेटिक ऐड हो गया है। इसके इंटेंसिटी को आप लोग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यानी कि कोई फ़ोटो अगर आपके पास पुराना फ़ोटो है उसको आप लोग पोर्ट्रेट मोड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसको भी आप लोग यहाँ से कर पाएंगे। और ये जो फोटो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर के अंदर है। ये जो फोटो है मैंने दूसरे फ़ोन से कैप्चर किया था, रियलमी नार्जो सिक्सटी से। डिटेल्स में जाके भी मैं आप लोगों को दिखा सकता हूँ। देख सकते हैं रियलमी नार्जो सिक्सटी लिखा गया है, इस फ़ोन से कैप्चर किया था।
तो मैं चेक करना चाह रहा था कि दूसरे फ़ोन से या फिर पुराने फोटोज़ जो है उस, उसको पोर्ट्रेट मोड में कन्वर्ट कर सकते कि नहीं, और टू माई सरप्राइज उसको भी कर सकते हैं। तो यानी कि पुराने फोटोज़ भी अगर आपके पास है तो भी उस फोटो में आप लोग पोर्ट्रेट मोड डाल सकते हैं। यहाँ पे फोटो के अंदर कोई भी यहाँ पे फोटो के अंदर कोई अननेसेसरी चीज़ अगर आपको डिलीट करना है तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे। इसके लिए आप लोगों को यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे थ्री डॉट्स आप लोगों को मिलेंगे। थ्री डॉट के अंदर सेलेक्ट करना है और यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्जेक्ट इरेजर का ऑप्शन है। ऑब्जेक्ट इरेजर के अंदर जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे किसी भी चीज़ को अगर आप लोगों को इरेज करना है तो उसके अराउंड एक ऐसे सिलेक्शन ड्रॉ करना है और उसके बाद इरेज कर देंगे तो उस एरिया का जो पोर्शन है वो यहाँ पे इरेज हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो भी चीज़ अगर आप लोग इरेज करना चाहते हैं तो वो आप लोग यहाँ से इरेज कर सकते हैं। इसके अलावा थ्री डॉट के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे फेस इफेक्ट का भी ऑप्शन है। तो यहाँ पे अगर आप लोग ब्यूटीफाई ऑप्शंस भी बाद में ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग यहाँ पे बाद में चाहे तो ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फोटो कैप्चर किया है और उसके बाद फोटो में थोड़ा सा और एनहेंसमेंट लाना चाहते हैं ऑटोमेटिकली तो वो भी आप लोग कर पाएंगे। यहाँ पे थ्री डॉट पे सिलेक्ट करके आप लोगों को सिलेक्ट करना है रीमास्टर पिक्चर, और रीमास्टर करने के बाद ऑटोमेटिक फोटो को एनालाइज करेगा आपका फोन और उसके बाद फोटो में ऑटोमेटिक एडिट अप्लाई करके देगा जो थोड़ा सा बेटर लुकिंग होता है। जैसे देख सकते हैं बिफोर और आफ्टर का रिजल्ट। और यहाँ पे एक कमाल का चीज़ मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, ये सैमसंग के फ्लैगशिप फोन्स के साथ इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन इस फोन के अंदर में भी आप लोगों को वो फीचर देखने को मिलता है। काफ़ी कमाल का फीचर है। जैसे कोई भी ह्यूमन सब्जेक्ट का फोटो है, अगर आप लोग उसका बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे, जो जनरली आप लोगों को सैमसंग के फ्लैगशिप फोन में और आईफोन्स के अंदर देखने को मिलता है। और इसको करने के लिए आप लोगों को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है सब्जेक्ट के ऊपर, और देख सकते हैं यहाँ पे निकल कटआउट बन के निकल के आ गया है। और यहाँ पे आप लोग इसको डायरेक्टली कॉपी और सेव एज इमेज या फिर शेयर भी कर सकते हैं। तो सेव एज इमेज मैंने कर दिया है। देख सकते हैं यहाँ पे ये फोटो बन के आ गया है, बैकग्राउंड पूरा कट हो गया है और देख सकते हैं काफ़ी प्रिसाइजली यहाँ पे कट होके आ गया है। तो काफ़ी कमाल का फीचर है जो आप लोगों को फ्लैगशिप फोन में देखने को मिलता है। वो सेम फीचर इस मिड रेंज फोन के अंदर भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है। इस फोन के अंदर आप लोगों को 50 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलता है, लेकिन नॉर्मली अगर आप लोग फोन के अंदर सर्च करेंगे तो आप लोगों को 50 मेगापिक्सल का ऑप्शन कहीं पे नहीं दिखेगा। थोड़ा सा हिडन टाइप का रहता है। मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे आप लोगों को एक्सेस करना है। देख सकते हैं ऊपर की तरफ यहाँ पे फोटो का रेशियो दिया गया है थ्री टू फोर है, इसको आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे three to four fifty megapixel ये ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलता है। यहाँ पे आप लोग इसको सिलेक्ट कर देना है और इसको सिलेक्ट करने के बाद आप लोग 50 मेगापिक्सल मोड में फोटो कैप्चर कर पाएंगे। इस फोन के अंदर लाइव फोटो का ऑप्शन भी आप लोगों को मिलता है। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला ऑप्शन को अगर आप लोग ऑन कर देंगे तो देख सकते हैं मोशन फोटो एनेबल हो गया है।
अगर आप लोग मोशन फोटो ऑन करके फोटो कैप्चर करते हैं तो कुछ सेकंड का मोशन भी फोटो के साथ कैप्चर हो जाता है। चलिए दिखाते हैं आप लोगों को। यहाँ पे जो फोटो है देख सकते हैं नॉर्मल फोटो जैसे दिख रहा है। व्यू मोशन फोटो पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सेकंड का जो मोशन है वो भी यहाँ पे कैप्चर हो गया है। प्रीवियस कुछ सेकंड का फोटो यहाँ पे कैप्चर होता है तो देख सकते हैं मैंने जब यहाँ पे इस चीज़ को लाया, टेबल प्लांट को लाया, तब उस टाइम का फोटो यहाँ पे कैप्चर हो गया है। इस फोन के अंदर सिंगल टेक का फीचर मिलता है जिसके मदद से आप लोग एक ही क्लिक से मल्टीपल टाइप का फोटो कैप्चर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर सिंगल टेक से मैं फोटो कैप्चर करूँ तो देख सकते हैं 10 सेकंड तक यहाँ पे फोटो कैप्चर होगा और उसके बाद यहाँ पे मल्टीपल फोटोज बना के देगा, मल्टीपल इफेक्ट्स लगा के, जिसको आप लोग बाद में अलग-अलग तरह से यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सिंगल टेक फोटो कैप्चर हो गया है। यहाँ से इसको स्क्रॉल अप करना है तो देख सकते हैं नीचे में यहाँ पे फोटोज हो गया, डिफरेंट डिफरेंट फोटोज है, नॉर्मल फोटो है, वीडियो है, फिल्टर्ड फोटो है, जिफ टाइप का फोटो है, क्रॉप्ड शॉट है। इस तरह के टोटल 6 फोटोज कैप्चर हो गया है। देख सकते हैं सिंगल टेक में 6 फोटोज टोटल कैप्चर हो गया है 10 सेकंड के अंदर में। और यहाँ पे इस चीज़ को क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे कौन-कौन से ऑप्शन आप लोगों को लेना है सिंगल टेक के अंदर, वो भी आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर पाएंगे। जैसे highlighted videos, boomerang clips, filtered photos, collage, crop shots, ये सब आप लोग एनेबल या डिसेबल चाहे तो कर सकते, देख सकते हैं। किसी भी चीज़ को अगर आप लोग एनेबल या डिसेबल करना है तो वो आप लोग कर पाएंगे। मोर ऑप्शन के अंदर आप लोगों को स्लो मोशन देखने को मिलता है जो नियरली 120 एफपीएस में आपका वीडियो कैप्चर करेगा। लेकिन अगर आप लोग 960 एफपीएस में सुपर स्लो मोशन रिकॉर्ड करना चाहेंगे तो यहाँ पे सुपर स्लो मोशन का ऑप्शन भी आप लोगों को मिलेगा। हालांकि डे लाइट में इसका इफेक्ट ज़्यादा मिलेगा आप लोगों को, लो लाइट में उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं मिलेगा। तो अगर आप लोग सुपर स्लो मोशन यूज़ कर रहे हैं तो लो लाइट में मत यूज़ कीजिए, आप लोग डे लाइट में डेफिनेटली इसको यूज़ करके देखिए, काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। मोर के अंदर आप लोगों को यहाँ पे बिक्सबी विजन भी देखने को मिलता है। बिक्सबी विजन के अंदर में आप लोग ट्रांसलेट कर सकते हैं, टेक्स्ट को सिलेक्ट और कॉपी कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को फाइंड आउट कर सकते हैं बिक्सबी विजन की मदद से। इस तरह से बहुत सारे काम कर पाएंगे। बेसिकली गूगल लेंस अगर आप लोगों ने यूज़ किया है तो गूगल लेंस का ही सैमसंग का वर्जन है बिक्सबी विजन। इसके अलावा यहाँ पे ए आर जोन भी देखने को मिलता है। ए आर जोन के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे आप अपना खुद का इमोजी बना सकते हैं। देख सकते हैं क्रिएट विथ कैमरे का ऑप्शन है, तो देख सकते हैं यहाँ पे आप खुद का फोटो कैप्चर करके अपना खुद का इमोजी क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग अपने हेयर स्टाइल चेंज कर सकते हैं, स्किन कलर चेंज कर सकते हैं, फेशियल फीचर्स आप लोग चाहे तो चेंज कर सकते हैं, मेकअप भी इवन अगर आप लोग चाहे तो लगा सकते हैं। सब कुछ कॉन्फ़िगर करने के बाद यहाँ पे आप लोग स्टाइल भी दे सकते हैं अपने फिगर को।
ड्रेस जो भी पहना चाह जो भी पहनाना चाहते हैं आप लोग, उस तरह का ड्रेस आप लोग पहना सकते हैं और उसके बाद इसको सेव कर सकते हैं आप लोग। और उसके बाद देख सकते हैं ए आर इमोजी बनाने के बाद ऑटोमेटिक स्टिकर्स क्रिएट हो जाएंगे आपके फेशियल फीचर्स के ऊपर, आपके फेस की तरह एक इमोजी हो जाएगा और इसको आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। देख सकते हैं कुछ इस तरह के इमोजीज बन के आ गए हैं स्टिकर्स, इनको आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आप लोग चाहे तो और भी आप लोग बना सकते हैं यहाँ पे। और देख सकते हैं यहाँ पे ए आर इमोजी बन के आ गया है और आप लोग जो भी कुछ करना चाहेंगे इससे वो यहाँ पे आप लोग करा पाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे जो भी मैं बात करूँगा वो यहाँ पे मेरे फेस को यहाँ पे कॉपी करने की कोशिश करेगा। यहाँ पे कैमरे से, कैमरे के पीछे से मैं कर रहा हूँ इसलिए उतना अच्छा नहीं हो पा रहा है। मैं अगर जीभ निकालूँ, टंग निकालूँ तो वो भी मुझे इमिटेट करने की कोशिश कर रहा है। तो इस तरह से आप लोग वीडियो अगर आप लोग बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे इस चीज़ को अगर आप लोग लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वीडियो आपका बन के आ जाएगा। जो भी आप लोग बोलना चाहेंगे या फिर जो भी आप लोग करेंगे आपके फेस से, वैसा यहाँ पे आपको इमिटेट करेगा और आप चाहे तो दूसरों को शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप लोग वीडियो बना के शेयर करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे। और यहाँ पे और एक कमाल का फीचर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे प्रो फोटो और प्रो वीडियो आप लोगों को देखने को मिलता है। जनरली दूसरे फोन्स में इस रेंज में आप लोगों को सिर्फ प्रो फोटो मोड देखने को मिलता है, प्रो वीडियो मोड देखने को नहीं मिलता है। प्रो वीडियो मोड में अगर आप लोग वीडियो करेंगे तो काफ़ी सारी चीज़ों को आप अपने हिसाब से मैनुअली एडजस्ट करके वीडियो कैप्चर कर सकते हैं। इसमें शटर स्पीड, एक्सपोजर, आईएसओ सब कुछ आप लोग अपने हिसाब से मैनुअली एडजस्ट करके वीडियो कैप्चर कर सकते हैं, जिससे आप लोग बहुत ही एक सिनेमैटिक और नॉइस फ्री वीडियो कैप्चर कर पाएंगे। फोकस भी आप लोग यहाँ से मैनुअली चेंज कर सकते हैं। प्रो फोटो मोड तो है ही, इसके अंदर में आप लोग ISO, shutter speed, focus, white balance ये सब चेंज कर पाएंगे। इवन वीडियो में भी आप लोग चाहे तो ये सब चेंज कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कमाल का लगा। इतने कम प्राइस के फ़ोन में भी आप लोगों को प्रो वीडियो मोड देखने को मिलता है, जो जनरली थोड़ा सा प्रीमियम फोन्स के अंदर ही देखने को मिलता है। इसके अलावा प्रो मोड्स के और भी कुछ ऑप्शंस है जो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, जो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, इनको अलग से बोलने की कोई ज़रूरत मुझे नहीं लगता है कि है। इसके अलावा यहाँ पे फोटो मोड के अलावा पोर्ट्रेट मोड भी है। पोर्ट्रेट मोड में नॉर्मल वन एक्स में फोटो कैप्चर होता है और यहाँ पे बैकग्राउंड ब्लर को कम ज़्यादा कर सकते हैं और सिर्फ पहले ही नहीं बाद में आप लोग मतलब बैकग्राउंड ब्लर को कम ज़्यादा कर पाएंगे। यहाँ पे टाइमर का ऑप्शन है, टाइमर आप लोग अप टू टेन सेकेंड तक टाइमर लगा सकते हैं। रेशियो आप लोग चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे ब्यूटिफिकेशन ऑप्शन भी है स्किन स्मूथनेस का, यहाँ पे ऊपर में इसको क्लिक करके आप लोग ब्यूटिफिकेशन को एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। बैकग्राउंड ब्लर के साथ साथ स्किन स्मूथनेस भी चाहते हैं तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर पाएंगे। फन करके ऑप्शन है, फन के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे फेस के अंदर अलग-अलग इफेक्ट्स बनेगा और उसके साथ में एक बैकग्राउंड इफेक्ट भी बनेगा और उसके साथ में आप लोग फोटो वीडियो वगैरह कैप्चर कर सकते हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से आप लोग फन फोटो का इस्तेमाल कर सकते हैं। और और सिर्फ फोटो कैप्चर करना है तो इस तरह से फोटो कैप्चर कर सकते हैं, और वीडियो कैप्चर करना है तो लॉन्ग प्रेस करना है, तो इस फन मोड में आपका वीडियो भी कैप्चर हो जाएगा। फोटो मोड के बाद वीडियो ऑप्शन आता है। वीडियो ऑप्शन के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे रेयर में आप लोगों को U H D thirty F P S का ऑप्शन मिलता है, full H D sixty, full H D thirty और, और एच डी थर्टी का ऑप्शन आप लोगों को मिलता है। फ्रंट कैमरे में देखेंगे तो यहाँ पे फुल एच डी थर्टी और एच डी थर्टी का ऑप्शन आप लोगों को मिलता है। फोर के ऑप्शन होता तो और अच्छा हो सकता था। वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे सुपर स्टेडी मोड करके एक और मोड दिया गया है। नॉर्मली स्टेबलाइजेशन है, अगर आप लोगों को और ज़्यादा स्टेडी मोड चाहिए तो आप लोग सुपर स्टेडी मोड को ऑन कर सकते हैं। वीडियो में यहाँ पे आप लोग फिल्टर्स का यूज़ भी कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं रेजोल्यूशन के पास फिल्टर्स का ऑप्शन है, लेकिन इन फिल्टर्स को यूज़ करने के लिए आप लोगों को फुल एच डी थर्टी या एच डी थर्टी में आप लोगों को वीडियो कैप्चर करना है। अगर आप लोग यू एच डी या फिर फुल एच डी सिक्सटी में कैप्चर करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे जो फिल्टर वाला ऑप्शन है वो डिसेबल हो गया है। सैमसंग के अंदर एक ऑप्शन मिलता है वीडियो रिकॉर्डिंग का, जो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अगर आप लोग चाहे तो फोटो कैप्चर कर सकते हैं यहाँ पे, अगर आप लोग चाहे तो पॉज कर सकते हैं वीडियो को, उसके बाद प्ले भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों को फ्रंट कैमरे में स्विच करना है तो फ्रंट कैमरे में भी स्विच कर सकते हैं आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग करते करते। और अगर आप लोग को अल्ट्रा वाइड जाना है तो वो भी कर सकते हैं, और अगर आप लोग टू एक्स पे जाना है तो वो भी आप लोग कर सकते हैं। यहाँ से वीडियो मोड के अंदर में ही आप लोगों को वीडियो पॉज करके करने की ज़रूरत नहीं है या फिर स्टॉप करके करने की ज़रूरत नहीं है, जो जनरली दूसरे फ़ोन पे आप लोगों को करना पड़ता है। लेकिन ये फीचर यूज़ करने के लिए आप लोगों को full H D thirty F P S का यूज़ करना है। अगर आप लोग फुल एच डी सिक्सटी या फिर यू एच डी सिक्सटी में जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं वन एक्स पे ही वीडियो रिकॉर्ड होगा, और अगर आप लोग चाहते हैं तो भी आप लोग फ्रंट कैमरे में स्विच नहीं कर पाएंगे। और दोस्तों इसी के साथ खत्म होता है Samsung Galaxy M34 5G का Camera Features और इसके कैमरे के कुछ tips and tricks. मुझे उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूले। साथ में और ऐसे वीडियोस देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।